नमस्कार दोस्तों, ms excel के आज के ट्यूटोरियल वीडियो में आपका स्वागत है। अपने पिछले वीडियोस में हमने ms excel के कुछ फार्मूलाज या फिर कुछ फंक्शंस के बारे में जाना था। आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से हम अपने इस डेट के फॉर्मेट को, टाइम के फॉर्मेट को या फिर अपनी करेंसी के फॉर्मेट को चेंज कैसे कर सकते हैं। आज का वीडियो एक लंबे समय के बाद आपको मिल रहा है क्योंकि सीजनल कुछ हेल्थ इश्यूज़ के कारण मैं रेगुलर नहीं आ पाया और हो सकता है अब भी कुछ और दिनों तक या कहें कि दिसंबर के महीने तक आपको रेगुलर वीडियोस न मिल पाएँ, लेकिन नेक्स्ट मंथ यानी जनवरी 2024 से आपको रेगुलर वीडियोस मिलते रहेंगे और आप एक्सेल और इसके बाद दूसरी चीज़ें भी रेगुलरली सीखते रहेंगे। साथ ही कुछ अन्य नए वीडियो भी मैं आपको इस चैनल के माध्यम से देता रहूँगा। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आ जाते हैं अपनी करेंसी पर। तो ये जो हमारा कर, हमारी करेंसी है, इसमें हमने कुछ अमाउंट लिख रखा है। इसमें हम एक दो अमाउंट को थोड़ा सा बढ़ा भी लेते हैं अगर आप कहें तो। तो इसको हमने बढ़ा लिया है, थोड़ा सा चीज़ें इजी हो जाएंगी आपको समझने के लिए। तो इसके फॉर्मेट को चेंज करने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें जिस भी सेल के फॉर्मेट को चेंज करना है उस सेल को, या फिर अगर हमें सभी सेल के फॉर्मेट को चेंज करना है तो सभी सेल्स को हमें सिलेक्ट करना होगा। इन सभी सेल्स को सिलेक्ट करने के बाद आप ऊपर आइए होम टैब में, इसमें नंबर के नाम से एक ब्लॉक है जिसमें नीचे डाउन एरो दिख रहा होगा आपको, इस पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास करेंसी का ऑप्शन इसमें आपको दिख जाएगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये डेसिमल प्लेस दिख जाएगा कि कितने के बाद दशमलव लगाना है, और यहाँ सिंबल आपको दिख जाएगा करेंसी का। तो यहाँ हमारा चूँकि रुपीज़ है इसलिए हमने रुपीज़ कर रखा है। आप चाहें तो यहाँ पर आपकी कोई और करेंसी है, डॉलर है, पाउंड है, तो जो भी करेंसी है उसमें आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। दशमलव एक बार हम इसको हटाएंगे तो यहाँ पर ओके करेंगे। ओके करने के साथ ही आपका जो ये करेंसी है साइन ये यहाँ पर दिखाई देगा। ओके करके देखते हैं कि क्या ये चेंज होता है। तो ये देखिए, हमने जैसे ही ओके किया तो यहाँ पर सभी के साथ इसने रुपीज़ का साइन यहाँ पर दे दिया। मान लीजिए आप किसी एक्सेल शीट पर काम कर रहे हैं जहाँ पर इस तरह का कुछ फिगर है आपके पास और जिसको आप दिखाना चाहते हैं रुपीज़ के साइन के साथ, तो इस तरह से आप इस चीज़ को यहाँ पर शो कर सकते हैं, अपने फॉर्मेट को इस तरह से चेंज कर सकते हैं। या अगर आपने इस पूरे कॉलम को ही सिलेक्ट करके इसको चेंज कर दिया, मान लीजिए आपने इसको पूरा कॉलम सिलेक्ट कर रखा है या नंबर में गए, करेंसी में गए और यहाँ पर आकर रुपीज़ का साइन लेकर इसको हटा के ओके कर दिया, तो ये पूरा ही आपका चेंज हो गया। अब जब आप यहाँ पर कुछ भी लिखेंगे, टेन थाउजेंड लिखा, तो ये साइन के साथ ही आएगा आपका। इस तरह से हम इसका फॉर्मेट हम चेंज कर सकते हैं। दोबारा से हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं। तो इसमें जब आप यहाँ ये आपका कॉमा स्टाइल दे रखा है, तो जैसे आप कॉमा स्टाइल पर क्लिक करेंगे, सबसे पहले ये हम इसको कॉमास को हटा देते हैं, फिर हम आगे की चीज़ समझने की कोशिश करेंगे। इसके लिए हमने इन सारी सेल्स को सिलेक्ट कर लिया है। डाउन एरो पर यहाँ नंबर वाले ब्लॉक में डाउन एरो पर क्लिक करेंगे और यहाँ करेंसी पर जा जाएंगे। यहाँ ऊपर आप देखेंगे यहाँ जनरल का एक ऑप्शन मिलेगा, जनरल पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। ओके करते ही ये देखिए आपका जो जनरल जो आपका फॉर्मूला पहले था, जो सिंपल टैब थी, वो आपकी उसी तरह से सेल्स हो जाएंगी। दोबारा से ये सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ आपको कॉमा दिख रहा है, जैसे ही इस कॉमा स्टाइल पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपने हिसाब से ये कॉमाज ले लेगा। देख लेते हैं इसको, देखिए हमने कॉमा किया, कॉमा पर क्लिक करते ही इसने यहाँ पर कॉमा ले लिया। उसके बाद दशमलव के बाद यहाँ पर दो स्थान तक यानी दो नंबर तक इसने ज़ीरो ज़ीरो अपने ऑटोमेटिकली यहाँ पर लगा दिया है। इसके बाद अगर हम इसको समझने की कोशिश करेंगे, यहाँ से भी हम देखेंगे तो यहाँ नेक्स्ट हम आएंगे, यहाँ इंक्रीज डेसिमल का एक ऑप्शन आपको मिल रहा है। जब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद दशमलव के बाद आप देखेंगे तो ये इस तरह से जो ज़ीरो है ये बढ़ता चला जाएगा। जैस जितनी बार हम क्लिक करेंगे उतनी बार ये बढ़ता चला जाएगा और इसको हम खींच कर देखेंगे तो ये देखिए इस तरह से बढ़ता चला जाएगा। यहाँ पर अगर हमारा उसके आगे का एक जो फार्मूला बार है जिसमें आप देखेंगे डिक्रीज डेसिमल का एक टैब है, उस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से डेसिमल जो है वो कम होना शुरू हो जाएंगे। ये देखिए एक एक डेसिमल कम हो रहा है और हमें जितने चाहिए उतने हम यहाँ पर रख लेते हैं। और इस तरह से आप अपने जो करेंसी के फॉर्मेट को है उसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे आपको जनरल मिल रहा है, नंबर भी है, करेंसी है, अकाउंटिंग है, परसेंट, टाइम या फ्रैक्शन या जो भी चीज़ आपको यहाँ पे चाहिए, फ्रैक्शन वगैरह आगे देख लेंगे हम। और लेकिन हमें यहाँ पर अकाउंटिंग तक हमें चीज़ें समझनी थी तो ये सारी चीज़ें आपके सामने क्लियर हो गई हैं। करेंसी क्लियर हो गई है आपके लिए। अब हम आते हैं टाइम के फॉर्मेट पर। टाइम का फॉर्मेट चेंज करने के लिए हमें इसको सेल्स को सारे सिलेक्ट करना होगा। यहाँ हमें नंबर पर जाना होगा। जाने के बाद यहाँ टाइम का टैब आपको मिलेगा, उस पर क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद जो आपको टाइम की टैब चाहिए वो टाइम की टैब यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप ओके करेंगे तो यहाँ पर ये टाइम की स्लेब आपकी चेंज हो जाएगी।
जो भी आपको चाहिए होगा उस हिसाब से आप इसको ईज़िली कर सकते हैं। अब चूँकि यहाँ पर आप इंडिया के हिसाब से चाहें तो वो भी कर सकते हैं, कस्टम करना चाहें तो यहाँ पर आप अपना टाइम के हिसाब से कस्टम भी कर सकते हैं। तो टाइम आप अपने हिसाब से यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं, अपने हिसाब से आपको जो भी चाहिए वो टाइम यहाँ पर स्लैब ले लीजिए और इस तरह से आपका वो टाइम जो स्लैब है वो यहाँ पर शो करने लग जाएगा। तो जो अपनी ज़रूरत के हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से टाइम सिलेक्ट आप कर लेंगे। तो ये हो गई टाइम की बात। अब हम आते हैं Date की बात पर। तो Date में यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारा सबसे पहले Date है, फिर मंथ है और फिर ईयर है। तो इसको अगर आपको चेंज करना चाहते हैं तो सबसे पहले सिलेक्ट कर लीजिए सभी सेल्स को। उसके बाद यहाँ डाउन एरो में नंबर टैब ब्लॉक में डाउन एरो पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ Date के ऑप्शन पर आपका क्लिक है और आप यहाँ पे Date के फॉर्मेट बहुत ढेर सारे दे रखे हैं। यहाँ से आप Date का फॉर्मेट सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ नीचे कस्टम पर आप चले जाइए। यहाँ पर आपका दिख रखा है दिन, महीने और साल, तो आप अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए हमने मंथ पहले ले लिया और डी डी हमने बाद में ले लिया और वाई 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 ये चार हमारे पास हो गए। इसको ओके करके देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप, ये देखिए हमने मंथ को पहले ले लिया, Date को बाद में ले लिया और ईयर को बाद में, तो उस फॉर्मेट में हमारी ये Date भी चेंज हो गई। इसको समझने में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी, ऐसी मुझे आशा है। यहाँ पर आप Date के और भी फॉर्मेट हैं, आप चाहें तो वहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक वैसे ही टाइम के फॉर्मेट हैं, वो भी आप जाके कर सकते हैं। कस्टम करना चाहें तो वो यहाँ पर जाकर आप कस्टम में भी जाके अपना टाइम चेंज कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी, ऐसी मुझे उम्मीद है। और आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो के हर डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। उसके बाद भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, उसका आंसर देने की पूरी कोशिश की जाएगी। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।